नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त सतीश कुमार एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके चैनल पे। दोस्तों आज हम कंपेयर करने वाले हैं Tata Elxsi और happiest mind को। इससे पहले हमने कंपेयर किया था Tata Elxsi और kpit को। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब करके जरूर रख लीजिए और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करके जरूर जाइए। सबसे पहले हम बात करते हैं happiest mind के बारे में। Happiest mind की स्थापना 2011 में की थी और इसके प्रमोटर हैं अशोक सूता जी, जो कि पहले चेयरमैन और फाउंडर थे माइंडट्री के। उससे पहले वो 15 साल तक विप्रो में भी काम कर चुके हैं। Happiest mind अपना आईपीओ 2020 में लेके आया था और उस समय इसका प्राइस बैंड था एक सौ पैंसठ से एक सौ छियासठ रुपये, जो कि लिस्ट हुआ 111% के प्रीमियम पे। इसका लिस्टिंग प्राइस था तीन सौ इक्यावन रुपये। तो इसने अपने इन्वेस्टर का पहले दिन ही पैसे को डबल कर दिया। और दूसरी तरफ है Tata Elxsi, जो कि multi billion group Tata group का हिस्सा है। तो आज हम दोनों को कंपेयर करने वाले, लेकिन उससे पहले हम दोनों ही कंपनियों के हम बिजनेस को देखते हैं कि दोनों ही कंपनियां किस तरह के बिजनेस करती हैं और वहां से उन्हें कितना कितना रेवेन्यू मिलता है। और उसके बाद फिर हम चेक करेंगे कि दोनों ही कंपनियां किस देश से कितना रेवेन्यू कमाती है। सबसे पहले हम चेक करने वाले हैं कि Tata Elxsi को अपने किस सेगमेंट से कितना रेवेन्यू मिलता है।
Tata Elxsi को अपने एम्बेडेड प्रोडक्ट एंड डिज़ाइन से मिलता है 88% का revenue, industrial design and visualisation से मिलता है 9% का रेवेन्यू और सिस्टम इंटीग्रेशन एंड सपोर्ट से मिलता है 2% का रेवेन्यू।
इसके बाद हम चेक करते हैं कि Tata Elxsi को किस देश से कितना रेवेन्यू मिलता है।
तो यूरोप से 36.5% का रेवेन्यू मिलता है, अमेरिका से 36, इंडिया से 13% और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से मिलता है 14.5% का रेवेन्यू।
अब हम देखने वाले हैं कि happiest mind को अपने किस सेगमेंट से कितना रेवेन्यू मिलता है।
तो जैसे कि आप देख पा रहे हो कि इन्हें डिजिटल बिजनेस सॉल्यूशन से 25.8% का रेवेन्यू मिलता है और उसके बाद है फिर इनका प्रोडक्ट इंजीनियरिंग सर्विस, जिससे कि इन्हें 52.6% का रेवेन्यू मिलता है। और उसके बाद infrastructure management and security service, जिन्हें हम शॉर्ट में I am S S भी बोलते हैं, तो यहाँ से इन्हें लगभग 21.6% का रेवेन्यू मिलता है।
अब हम चेक करने वाले हैं कि happiest mind किस देश से कितना रेवेन्यू जनरेट करती है।
तो इन्हें यूएसए से 78% का रेवेन्यू मिलता है, इंडिया से 12%, यूरोप से 7% और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से इन्हें 3% का रेवेन्यू मिलता है।
इसके बाद हम इन दोनों ही कंपनियों को डिफरेंट पैरामीटर पर कंपेयर करने वाले हैं। और दोस्तों इस बार हमने कुछ नए पैरामीटर्स को भी ऐड किया है और मैं आपको उन सभी पैरामीटर को बिल्कुल इजी वे में समझाने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। तो दोस्तों वीडियो में आखिरी तक बने रहे। सबसे पहले हम देखने वाले हैं इन दोनों कंपनियों की मार्केट कैप।
अगर हम बात करें Tata Elxsi की मार्केट कैप की, तो वो निकल कर आती है छियालीस हज़ार दो सौ उनतालीस करोड़ की। वहीं happiest mind की मार्केट कैप है सोलह हज़ार आठ सौ अट्ठानवे करोड़ की।
तो देखिए लगभग तीन गुना बड़ी कंपनी है Tata Elxsi happiest mind से। उसके बाद हम चेक करते हैं कि Tata Elxsi ने पिछले अपने एक साल में कितनी सेल्स की है, तो वो निकल कर आती है अठारह सौ छब्बीस करोड़ की और happiest mind की सेल्स निकल के आती है सात सौ इकसठ करोड़। इसके बाद हम चेक करते हैं हमारा पहला वैल्यूएशन का पैरामीटर जो होगा प्राइस टू अर्निंग रेशो। देखिए इस रेशो को मैं अपनी पिछली कई वीडियो में बता चुका हूँ। तो basically price to earning ratio हमें ये बताता है कि आपको अगर किसी भी कंपनी में एक रुपया कमाना है तो उस एक रुपये के लिए आप एडवांस में कितना रुपये पे कर रहे हो। तो जैसा कि Tata Elxsi के इसमें 91.6 है, इसका मतलब कि एक रुपया कमाने के लिए आपको इन्हें देना पड़ेगा पहले इक्यानवे रुपये। और दूसरी तरफ happiest mind का पी रेशो है एक सौ चार रुपये अस्सी पैसे। तो अब आप समझ गए हो कि आपको happiest mind में ज़्यादा देना पड़ रहा है, तो इस हिसाब से Tata Elxsi को एडवांटेज मिलेगा और उसे मिलते हैं दो पॉइंट पॉइंट और happiest mind को मिलेगा एक पॉइंट। तो इस तरह से भी टोटल पॉइंट Tata Elxsi के पास हो चुके हैं दो और हैप्पीएस्ट के पास हो चुका अभी एक पॉइंट। इसके बाद हम बढ़ते हैं हमारे अगले रेशो की तरफ, जो कि हमारा ई वी बाई इबिटा। तो देखिए ये भी कम से कम होना चाहिए। तो यहाँ पे Tata Elxsi का ई वी बाई इबिटा है 61 और हैप्पीएस्ट का है 65.7। तो यहाँ भी देखिए happiest mind थोड़ा सा महंगा है, Tata Elxsi को मिलते हैं दो पॉइंट और हैप्पीएस्ट को मिलेगा अब एक पॉइंट। इसके बाद अब टोटल पॉइंट हो चुके हैं Tata Elxsi के चार और हैप्पीएस्ट के पास हो चुके हैं अभी दो पॉइंट। इसके बाद हम बात करते हैं हमारे अगले रेशो की, जो कि होगा हमारा प्राइस टू बुक वैल्यू। देखिए इस रेशो को हमने पहली बार हमारी वीडियो में ऐड किया है, तो सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर डिटेल में बताना चाहूँगा। तो ये सबसे पहले हम समझते हैं व्हाट इज़ बुक वैल्यू. तो देखिए बुक वैल्यू का मतलब है कि मान लीजिए कल को कोई कंपनी अगर बंद हो जाती है तो उसके पास जो एसेट्स हैं, जो भी उसकी फैक्ट्री, मशीन, कोई सॉफ्टवेयर, सब कुछ मिला के अगर कंपनी अपना सारा सामान बेच देती है तो बदले में उसे कितना रुपया कम से कम मिल सकता है, तो वो कहलाता है हमारा बुक वैल्यू। तो अब हम समझते हैं कि what is price to book value. तो देखिए मान लीजिए कोई कंपनी है एक्स वाई जेड और उसके एक शेयर की कीमत सात सौ रुपये है और अभी जो उसकी बुक वैल्यू है वो है अस्सी रुपये की। तो प्राइस टू बुक वैल्यू निकालने के लिए हमें कंपनी के शेयर को डिवाइड करना पड़ेगा उसकी बुक वैल्यू से, तो वो नंबर हमारे सामने निकल कर आता है 8.7। तो इसका मतलब ये हुआ कि कंपनी का मौजूदा जो भाव है वो अपनी बुक वैल्यू से लगभग आठ गुना ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो ये जितना ज़्यादा हुआ उतने ही कंपनी महंगे वैल्यूएशन पर ट्रेड कर रही होगी। तो अब हम देखते हैं कि Tata Elxsi का प्राइस टू बुक वैल्यू कितना है। तो Tata Elxsi का प्राइस टू बुक वैल्यू है 32.12 और happiest mind का है 26.87। तो देखिए दोनों ही कंपनियां काफ़ी हाई वैल्यूएशन पर इस समय ट्रेड कर रही हैं, तो फिर भी बेनिफिट मिलेगा यहाँ पर happiest mind को।
और Tata Elxsi को इस बार मिलेगा एक पॉइंट और happiest mind को मिलेंगे दो पॉइंट। इस तरह से अब टोटल पाँच पॉइंट हो चुके हैं Tata Elxsi के पास और चार पॉइंट हो चुके हैं happiest mind के पास। अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले रेशो की तरफ, जो कि होगा हमारा प्राइस टू सेल्स रेशो। इस रेशो को भी हमने पहली बार ऐड किया है, तो आइए अब इसे भी हम डिटेल में समझ लेते हैं। इस रेशो के अंदर हम कंपनी की बिक्री और कंपनी के शेयरों की कीमत के बीच का अनुपात देखते हैं, उनके बीच का रेशो देखते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके फॉर्मूले की। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो कि इसका फॉर्मूला है कि कुल आमदनी को अगर आप डिवाइड कर दोगे कंपनी के टोटल नंबर ऑफ शेयर से, तो हमारे सामने प्राइस टू सेल्स रेशो निकल के आ जाएगा। तो मान लीजिए किसी कंपनी की टोटल सेल है तीन हज़ार करोड़ रुपए की और उस कंपनी के पास टोटल नंबर ऑफ शेयर है पंद्रह करोड़ रुपए। अगर अब हम टोटल सेल्स को डिवाइड कर देंगे नंबर ऑफ शेयर से, तो हमारे सामने प्राइस टू सेल्स रेशो निकल कर आ जाएगा। तो ये नंबर निकल कर आता है दो सौ रुपये प्रति शेयर। तो प्राइस टू सेल्स रेशो निकालने के लिए हम कंपनी के शेयर प्राइस को डिवाइड कर देंगे किससे, सेल्स प्रति शेयर से। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस रेशो को भी बड़ी आसानी से समझ गए होंगे। अब हम देखते हैं Tata Elxsi का प्राइस टू सेल्स रेशो कितना है। तो ये निकल कर आता है वन फोर पॉइंट फोर एट और हैप्पीएस्ट का है ट्वेंटी फोर पॉइंट टू फोर। तो देखिए यहाँ पे happiest mind जो है अपने सेल्स के मुकाबले जो कंपनी का जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो इसलिए Tata Elxsi को मिलेगा दो पॉइंट और happiest mind को मिलेगा एक पॉइंट। इस तरह से टोटल सात पॉइंट हो चुके हैं Tata Elxsi के और अभी पाँच पॉइंट पे है happiest mind. इसके बाद हमारा अगला रेशो है रिटर्न ऑन इक्विटी। तो रिटर्न ऑन इक्विटी का मतलब होता है कि जो इन्वेस्टर हैं उन्होंने जिस कंपनी में जो पैसा लगाया है, अब बदले में कंपनी उन्हें वापस कितना रिटर्न दे रही है। तो ये रिटर्न देखिए परसेंटेज में होता है और ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि हर कोई इन्वेस्टर यही चाहता है कि जहाँ पर भी वो पैसा लगाए उससे वहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न मिलना चाहिए। तो देखिए Tata Elxsi के केस में thirty point one five percent, happiest mind के केस में है फोर्टी टू पॉइंट वन परसेंट, तो काफ़ी अच्छा रिटर्न मिलता है happiest mind से भी। यहाँ पे Tata Elxsi को मिलता है एक पॉइंट और happiest mind को मिलते हैं दो पॉइंट। इस तरह से टोटल आठ पॉइंट हो चुके हैं Tata Elxsi के और सात पॉइंट हो चुके हैं happiest mind के। तो दोस्तों इसमें जो मुकाबला है वो काफ़ी क्लोज आ चुका है। अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले रेशो की तरफ, जो कि होगा हमारा return on capital employed. Return on capital employed का मतलब है कोई कंपनी अपने किसी इन्वेस्टमेंट को कहीं पे करती है, चाहे वो किसी बिल्डिंग के रूप में हो, कोई सॉफ्टवेयर के रूप में हो, उसने कोई मशीन खरीदी हो, वहाँ से कंपनी कितना रिटर्न जनरेट कर पाती है। तो जनरली हाई आरओसी को ही प्रेफर करेंगे और ये परसेंटेज में ही रहेगा। तो Tata Elxsi के केस में 42.5% है और happiest mind के केस में 36.51। तो यहाँ पर दो पॉइंट मिलेंगे अभी Tata Elxsi को और एक पॉइंट मिलेगा happiest mind को।
अभी टोटल 10 पॉइंट हो चुके हैं Tata Elxsi के और 8 पॉइंट हो चुके हैं अब happiest mind के। तो जो लीड है वो धीरे धीरे शिफ्ट होती हुई Tata Elxsi की तरफ। अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले रेशियो की तरफ, जो कि होगा debt to equity ratio. Debt to equity ratio हमें ये बताता है कि कंपनी के पास अगर एक रुपया है तो उस एक रुपये के मुकाबले में कंपनी पे कितना कर्ज है। तो देखिए ये रेशो जनरली वन से नीचे जितना होगा उतना बेस्ट है, अगर बिल्कुल जीरो परसेंट है तो और भी दी बेस्ट है। तो देखिए Tata Elxsi में है पॉइंट जीरो एट, कंपनी कभी भी किसी भी समय अपने इस कर्ज को उतार सकती है, तो ये वर्चुअली एक डेट फ्री कंपनी है। उसके बाद हम देखते हैं happiest mind का, तो देखिए ये रेशो निकल कर आता है हमारा पॉइंट थ्री वन, तो वो भी देखिए काफ़ी अच्छा है, लेकिन Tata Elxsi का काफ़ी बेहतर है, तो इसीलिए उसे मिलते हैं दो पॉइंट और एक पॉइंट से संतोष करना पड़ेगा अभी happiest mind को। अभी टोटल बारह पॉइंट हो चुके हैं Tata Elxsi और नौ पॉइंट हो गए हैं अब happiest mind के पास। अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले रेशो की तरफ, जो कि होगा इंटरेस्ट कवर रेशो। मान लीजिए दोनों ही कंपनियां कोई लोन ले लेती है, कोई बड़ा कर्ज ले लेती है, तो उस कर्ज का जो ब्याज होगा उसके ब्याज को कौन आसानी से चुका पाएगा। तो देखिए ये नंबर जितना ज़्यादा बड़ा होगा उतना ही अच्छा माना जाता है। तो अब हम देखते हैं कि Tata Elxsi का कितना है इंटरेस्ट कवर रेशो, तो ये निकल कर आता है seventy three point five eight और happiest mind का है twenty seven point eight seven. इसका मतलब कि Tata Elxsi ज़्यादा बेहतरीन तरीके से अपने कर्ज का ब्याज चुका पाएगी, तो इसलिए दो पॉइंट मिलेंगे अभी Tata Elxsi को और एक पॉइंट से संतोष करना पड़ेगा happiest mind को। इस तरह से टोटल अभी चौदह पॉइंट हो चुके हैं Tata Elxsi के पास और दस पॉइंट हो चुके हैं happiest mind के पास। अभी देखिए जो लीड है वो थोड़ी सी और यहाँ पर बढ़ती हुई Tata Elxsi की तरफ। अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले रेशो की तरफ, जो कि होगा करंट रेशो। देखिए दोस्तों करंट रेशो हम आज पहली बार डिस्कस करने वाले हैं, तो थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर बिल्कुल डीपली जाके समझाऊंगा कि ये करंट रेशो कैसे निकलता है। तो प्लीज़ वीडियो को स्किप तो बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि आज जो आप सीखने वाले हो शायद ही आपको और कोई बताता होगा। तो चलिए अब हम समझते हैं कि व्हाट इज़ करंट रेशो. तो दोस्तों करंट रेशो का हमारा फॉर्मूला होता है करंट एसेट्स को अगर आप डिवाइड कर दोगे करंट लायबिलिटी से, तो सबसे पहले हम समझते हैं कि करंट एसेट्स क्या होते हैं। करंट एसेट्स के अंदर वे रिसोर्सेस आते हैं जिन्हें आप एक साल के अंदर कंज्यूम कर सकते हो या फिर उन्हें एक साल के अंदर ही आप कैश में कन्वर्ट कर सकते हो। तो एक बार देख लेते हैं कि कौन-कौन सी ऐसी एसेट्स हो सकती हैं। तो देखिए इसमें आ सकता है आपका कैश, मान लीजिए आपके बैंक में कोई कैश पड़ा हुआ है। दूसरा होता है हमारा बैंक डिपॉजिट, जैसे कि आपके बैंक में कोई एफडी है। और फिर तीसरी होती है कोई मार्केट सिक्योरिटीज़, अगर आपके कंपनी के नाम से या कोई और शेयर से आपके पास। अकाउंट रिसीवेबल्स, मान लीजिए आपने किसी को कोई सामान दिया और उसका पैसा भी आना बाकी है। इन्वेंट्री, मान लीजिए आपके पास कोई सामान है जो आपका प्रोडक्ट है, आपके पास वो रखा हुआ है, तो आप उसे कभी भी आप बेच सकते हो। टर्म लोन एंड एडवांसेस, मान लीजिए आप किसी तरह का कोई छोटा लोन ले सकते हो। तो ये सब आता है हमारा करंट एसेट्स के अंदर। अब हम समझते हैं कि करंट लायबिलिटीज़ क्या होती हैं। तो दोस्तों इसका जवाब जो है इसी में देखिए छुपा हुआ है। लायबिलिटीज़ का मतलब होता है कि आपको किसी का कोई कर्ज देना है, और ऐसी लायबिलिटी जो कि एक साल के अंदर आपको देनी हो तो वो कहलाती है हमारी करंट लायबिलिटीज़। तो अब हम देख लेते हैं कि ऐसी कौन-कौन सी लायबिलिटी होती हैं। तो देखिए, मान लीजिए आपको कोई अकाउंट पेबल है, मान लीजिए आपने किसी से कोई सामान लिया और अब आपको उसका पैसा देना है, या कोई शॉर्ट टर्म आपने लोन लिया था और अब आपको उसे वापस उतारना है, कोई कैश और क्रेडिट और ओवरड्राफ्ट। जैसा कि हमें पता है कि बैंक हमें कई बार ओवरड्राफ्ट दे देते हैं कि आपकी इतनी लिमिट है, आप इतना तक आप उसको इस्तेमाल कर सकते हो। एडवांसेस फ्रॉम कस्टमर, आपने कोई एडवांस लिया किसी कस्टमर से, कोई आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस या कोई टर्म लोन इंस्टॉलमेंट्स, मान लीजिए आपने कोई लोन लिया है और उसकी अब आपको इंस्टॉलमेंट देनी है, तो ऐसी लायबिलिटी को हम कहेंगे करंट लायबिलिटीज़। तो दोस्तों मान लीजिए आपके पास अभी सौ रुपये की एसेट्स है और आपको जो देनदारी देनी है वो भी आपकी सौ रुपये की देनी है, तो आप कभी भी आप अपने इस एसेट्स को बेचकर आप ये वाली अपनी लायबिलिटी उतार सकते हो। तो जो हमारा फॉर्मूला है कि आप करंट एसेट्स को अगर आप डिवाइड कर दोगे आपकी करंट लायबिलिटी से, तो इससे एक रेशो निकल कर आता है जो कि कहलाता है हमारा करंट रेशो। जनरली ये जो रेशो है ये रेशो 1.333 से देखिए ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन 3 से कम होना चाहिए। मान लीजिए आपके पास एसेट्स है दो सौ रुपये की और आपको किसी का पैसा देना है सौ रुपया, तो उस केस में आपका जो करंट रेशो निकल के आएगा वो निकल गया आपका दो का। तो इससे हम कह सकते हैं कि आपकी जो फाइनेंशियल जो स्टेबिलिटी है वो अच्छी है आप, लेकिन ये तीन से कम होनी चाहिए क्योंकि फिर आप अपने इन एसेट्स को ढंग से आप यूज़ नहीं कर पा रहे हो। तो ऐसे में हमें ये भी देखना है कि कंपनी का जो करंट रेशो है वो बहुत ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए और वो वन से कम भी नहीं होना चाहिए। तो अब हम चेक करते हैं कि Tata Elxsi और happiest mind के केस में ये रेशो दोनों कंपनियों का कितना कितना है। तो देखिए Tata Elxsi का जो करंट रेशो है वो है 5.26 और happiest mind का है 2.71। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये करंट रेशो जो है 1.33 से ज़्यादा होना चाहिए लेकिन तीन से कम होना चाहिए। बेशक से ज़्यादा करंट रेशो है Tata Elxsi का, लेकिन ये तीन से ज़्यादा है, तो इसलिए हम इसे देंगे एक पॉइंट और happiest mind को मिलेगा दो पॉइंट। और अब टोटल पॉइंट Tata Elxsi के हो चुके हैं पंद्रह और बारह पॉइंट हो चुके हैं happiest mind के। अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले रेशो की तरफ। तो यहाँ पर हम देखने वाले हैं कि पिछले पाँच साल में इन दोनों ही कंपनियों की जो सेल्स है वो किस दर से बढ़ रही है। तो इनकी जो सेल्स है वो देखिए ज़्यादा से ज़्यादा जितनी बढ़ेगी तभी इनका प्रॉफिट भी ज़्यादा बढ़ने की हमें उम्मीद है। तो Tata Elxsi के केस में उनकी सेल्स ग्रोथ रही है पिछले पाँच साल में वो रही है ग्यारह परसेंट और happiest mind में रही है सत्रह परसेंट।
तो यहाँ पर अभी एक पॉइंट मिलेगा Tata Elxsi को और दो पॉइंट मिलेंगे happiest mind को। अभी टोटल पॉइंट Tata Elxsi के हो चुके हैं सोलह और अभी चौदह पॉइंट हो चुके हैं happiest mind के। एक समय में दोनों के बीच में जो गैप ज़्यादा हो चुका था, अभी देखिए वो धीरे धीरे कम होता हुआ। अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले पैरामीटर की तरफ, जो कि हमें ये बताएगा कि पिछले पाँच साल में इन दोनों ही कंपनियों में जो प्रॉफिट है वो किस दर से बढ़ रहा है। तो ये भी देखिए ज़्यादा प्रॉफिट होना चाहिए। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि Tata Elxsi का प्रॉफिट बढ़ा है उन्नीस परसेंट से और happiest mind का बढ़ा है एक सौ पंद्रह परसेंट से। तो दोस्तों ये जो प्रॉफिट ग्रोथ है एक एक्सपोनेंशियल है, जनरली इतनी नहीं होती और ना ही कंपनी का जो प्रॉफिट है ये इतना सस्टेन कर पाएगी। लेकिन फिर भी यहाँ पर एक पॉइंट मिलेगा इस बार Tata Elxsi को और दो पॉइंट मिलेंगे happiest mind को। तो अभी टोटल सत्रह पॉइंट हो चुके हैं Tata Elxsi के और दोस्तों अभी सोलह पॉइंट हो चुके हैं happiest mind के। तो दोनों के बीच में ही देखिए अब एक पॉइंट का डिफरेंस है और जो हमारे पैरामीटर्स हैं वो धीरे धीरे अभी हमारे कम होते हुए आ रहे हैं। तो अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले पैरामीटर की तरफ, जो कि होगा ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, कि दोनों ही कंपनियां अपने पास कितना कितना प्रॉफिट मार्जिन निकाल कर रखती हैं। तो जितना ज़्यादा उतना अच्छा। तो यहाँ पर तीस पॉइंट सात परसेंट का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है Tata Elxsi के केस में, 23.9% का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है happiest mind के केस में। तो अभी दो पॉइंट मिलेंगे फिर से Tata Elxsi को और एक पॉइंट से संतोष करना पड़ेगा happiest mind को। और कुछ राहत की सांस यहाँ पर Tata Elxsi इन्वेस्टर के लिए, क्योंकि अभी उनके पॉइंट हो चुके हैं उन्नीस और अभी सत्रह पॉइंट हो चुके हैं happiest mind के पास। तो अगला हमारा पैरामीटर है फ्री कैश। अगर आप फ्री कैश फ्लो को डिवाइड कर दोगे नंबर ऑफ शेयर से, तो यहाँ पर हमारे पास निकल कर आ जाएगा free cash flow per share, कि कंपनी के पास एक शेयर के मुकाबले कितना फ्री कैश फ्लो है। तो ये देखिए इकसठ पॉइंट नाइन फाइव का है Tata Elxsi का और happiest mind के पास है इलेवन पॉइंट थ्री सिक्स का। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर देखिए हम दोनों ही कंपनियों को कोई भी नंबर नहीं देने वाले हैं, ये सिर्फ आपकी जानकारी के लिए था। अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले पैरामीटर की तरफ, जो कि होगा एफ आई और डी आईज़ की होल्डिंग और प्रमोटर की होल्डिंग दोनों ही कंपनियों में कितनी कितनी है। तो यहाँ भी देखिए हम कोई नंबरिंग नहीं देने वाले हैं, ये भी सिर्फ आपकी इंफॉर्मेशन के लिए है। तो देखते हैं Tata Elxsi में सत्रह पॉइंट चार आठ परसेंट की हिस्सेदारी रखते हैं एफ आईज़ और डी आईज़ मिला के। happiest mind के अंदर है एट पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट की होल्डिंग। अब देखते हैं प्रमोटर की, तो forty four point three two percent stakes रखते हैं प्रमोटर Tata Elxsi के अंदर और happiest mind में fifty three point two five percent का स्टेक्स है प्रमोटर के पास। अब हम बढ़ चुके हैं हमारे फाइनल स्कोर की तरफ। तो दोस्तों वो रहेगा हमारा प्लेजिंग। तो इसे मैं आपको एक बिल्कुल सरल भाषा में समझाना चाहूँगा। मान लीजिए कोई आम इंसान है जिसे पैसे की सख्त ज़रूरत है, तो कई बार क्या करते हैं कि कोई सोना चांदी या फिर कोई अपना घर को गिरवी रख कर पैसे उठा लेते हैं ब्याज पे। तो सेम यहाँ पर भी देखिए प्रमोटर के पास जो है कंपनी के शेयर्स होते हैं, अगर वो गिरवी रख देते हैं बैंकर्स के पास तो वहाँ से फिर उन्हें फंड मिल जाता है। तो ये देखिए जनरली नेगेटिव माना जाता है। तो देखिए Tata Elxsi में देख लेते हैं कि कितने है प्लेजिंग, तो यहाँ पर ये निकल कर आती है जीरो परसेंट, क्योंकि Tata ग्रुप का हिस्सा है तो मुझे नहीं लगता कि इन्हें इतने फंड की जरूरत पड़ती होगी। और दूसरी तरफ देखिए happiest mind जो कि छोटी कंपनी है तो वहाँ पर प्लेजिंग है जीरो परसेंट, बड़ी अच्छी बात है। अब देखिए दोनों के मिलते हैं दो दो पॉइंट और यही हमारा फाइनल स्कोर था। तो अभी 21 पॉइंट हो चुके हैं Tata Elxsi के और 19 पॉइंट हो चुके हैं happiest mind के। बेशक Tata Elxsi यहाँ पर देखिए दो ही पॉइंट से जीत पाया है, लेकिन happiest mind भी देखिए कम नहीं है। और ध्यान रखिए ये अभी एक नई कंपनी है जिसकी स्थापना सिर्फ 2011 में हुई है, लेकिन इनके जो प्रमोटर हैं उनके पास काफ़ी एक्सपीरियंस है, काफ़ी बड़ी-बड़ी कंपनियों के साथ वो रह चुके हैं।
तो दोस्तों ये था हमारा आज का कंपैरिजन, और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि क्या आप happiest mind को बाय करने वाले हो। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक करके जाइए, वीडियो को बनाने में काफ़ी मेहनत लगी है। और अगर आप चाहते हो कि आपको ऐसी ही वीडियो आगे मिलते रहे तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। बाकी मैं आपका दोस्त तेज कुमार मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।